रेनो कुएड अपनी रेनो कमपनी की सबसे फेमस कार है अगर मैं बात करूँ इसके sales figure की इसके looks की इसके design की तो ये number one car है रेनो कमपनी की वहें इसको काफ्य time तो इसका फेसले वर्जन भी बनता है, तो आज मैं आपको बताने वाला हूं, और आपके साथ इसके डिटेल भी शेयर करूँगा, स्पाय इमेजिस भी शेयर करूँगा, इसके एक्स्टीरियर की और इंटीरियर की, अगर आपने चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ऐसी रिलेटिट कार न्यूज में आप लोगों के लिए मिशा लेकर आता है रहता हूं, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसके फीचर्स के बारे में, आपको इसके अंदर काफी अध्राइब को इसके आपको मिल जाएंगे , जैसे जो सबसे मेंep 파क्टर वाला इसका फीचर है , आपको इसके अंदर अपडेटिट्ने क्लूज मांधका , प्लाइट्राइबर ऐसम अंड्रोइड आपको दिलेगा, Fully digital instrument cluster आपको देहने के ले मिल जाएगा Redisigned air vents मिल जाएगे Piano black inserts मिलेंगे Steering wheel के पास Orange colored highlights आपको देखने के ले मिल जाएगी AC vent के पास और gear lever के पास वहीं अगर exterior की बात कर नो तो आपको इसके अंदर DRL देखने के ले मिल जाएगी उपर के साइड और थोड़ा लो प्लेस करके आपको इसकी headlamp देखने के लिए मिल जाएंगे वहीं आपको re-design bumper भी इसका देखने के लिए मिलेगा और re-design bonnet भी आपको देखने के लिए मिलेगा थोड़ी सी muscular look आपको इसमें देखने के लिए मिल सकती है वहीं अगर back look के बात करूँ तो C-shape में आपको LED tail lamps देखने के लिए मिल जाएंगे जो की काफी अच्छे look देते हैं वहीं अगर मैं engine के बात करूँ तो PS6 engine norms आपको मिलेंगे इसके अंदर और 2 आपको petrol engine इसके अंदर मिलेंगे 0.8 liter और 1.0 liter petrol engine मिलेगा 5-speed manual and automatic transmission आपको दोनों ही इसके इंदर मिल जाएंगे यह थी कुछ overall detail Renault quit के बारे में यह जल्दी ही launch होने वाली है अगर आपको इसकी walk around videos, comparisons और reviews देखने हैं तो channel को आप आप भी subscribe ज़रूर कर लेना क्योंकि अगर आप subscribe करेंगे तब ही आपको यह notification ज़रूर मिल पाएगी, आप वीडियो को like करना, share करना और बागी हम मिलते हैं next video में, till then take care, bye bye